प्रियंका गांधी से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, लखनऊ नहीं शिफ्ट होंगी प्रियंका गांधी, गुरुग्राम में शिफ्ट होंगी प्रियंका गांधी। गुरुग्राम के सेक्टर 42 में DLF अरलिया में शिफ्ट होंगी प्रियंका गांधी। जैसे कि जानकारी मिल रही है, सुरक्षा के मद्देनजर CRPF ने घर का मुआयना किया है। पहले खबर आ रही थी कि लखनऊ जो है प्रियंका गांधी वाड्रा शिफ्ट हो सकती हैं, सरकारी बंगला उन्हें खाली करना है। इकतीस जुलाई तक का वक्त है उनके पास और खबरें ये आ रही थी कि लखनऊ शिफ्ट करेंगी, लेकिन अब खबर ये आई है कि गुरुग्राम में शिफ्ट कर सकती हैं। सेक्टर बयालीस में डीएलएफ है और यहाँ वो शिफ्ट हो सकती हैं, जिसे लेकर CRPF ने फिलहाल वहां मुआयना किया है। प्रियंका गांधी वाड्रा से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, लखनऊ की जगह अब गुरुग्राम शिफ्ट होंगी प्रियंका गांधी वाड्रा। उन्हें उनका सरकारी बंगला जो है खाली करना है। गुरुग्राम के सेक्टर बयालीस में डीएलएफ में है, वहां शिफ्ट करेंगी। सुरक्षा के मद्देनजर किस तरह की वहां तैयारियां हैं, किस तरह का इलाका है, CRPF ने जाकर मुआयना किया है। अमित दुबे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधा रुख करते हैं अमित का। अमित, पहले लखनऊ की बात आ रही थी कि अम, लखनऊ शिफ्ट करेंगी, लेकिन अब गुरुग्राम की बात सामने आ रही है। फाइनल हो गया है, गुरुग्राम ही शिफ्ट कर रही है।
जी बिल्कुल, देखिए लगभग में फाइनल हो गया है, जो कि टाइम जो नोटिस दिया गया था वो एक अगस्त तक का दिया गया था और इसे लेके किस तरह के विवाद थे पहले भी आर नाइन ने लगातार अपने दर्शकों को दिखाया है, बताया है। और अब चूंकि ये जो जगह है ये गुरु-, गुरुग्राम में सेक्टर बयालीस जो डीएलएफ का अरलिया अपार्टमेंट है जहां पे ये शिफ्टिंग होगी और वहां पे बाकायदा चूंकि जेड प्लस सुरक्षा है प्रियंका गांधी के पास में और वहां पे CRPF ने उसका मुआयना भी कर लिया है और अब इकतीस जुलाई का टाइम दूर नहीं है जब तक प्रियंका गांधी को शिफ्ट करना है, इसीलिए शिफ्टिंग की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि जो चाहे वो यूपी चुनाव, चुनाव हो या जो अन्य राजनेताओं से जो प्रियंका गांधी के मिलने की प्रक्रिया है वो सोनिया गांधी का जो आवास है, सरकारी आवास है, दस जनपद कांग्रेस एआईसीसी के पास में ही आवास है, तो उसी आवास पे वो बैठेंगे और वहां नेताओं से और तमाम लोगों कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, आगे की रणनीति बनाएंगे, चाहे वो यूपी चुनाव हो या अन्य मुद्दों को लेके हो। और खासतौर प्रियंका गांधी जिस तरह से यूपी को लेके एक्टिव है, तो जो ऑफिशियल एड्रेस होगा वो दस जनपद होगा जो कि सोनिया गांधी का सरकारी आवास है, और जो रेजिडेंशियल एड्रेस होगा वो डीएलएफ का सेक्टर बयालीस गुड़गांव स्थित आवास होगा। जी
कामकाज यानी दस जनपद से चलेगा और रेजिडेंशियल एरिया हो सकता है गुरुग्राम में। लखनऊ को लेकर जो कयास लगाए जा रहे थे अमित, उसे लेकर क्या कहते हैं? जिस तरह से एक्टिव है उत्तर प्रदेश की राजनीति में, लगातार Twitter पर खबर कोई भी नहीं छोड़ती, मौका कोई भी नहीं छोड़ती प्रियंका गांधी वाड्रा, और तमाम खबरों पर नजर रहती है। सरकार पर कटाक्ष करना हो, निशाना साधना हो या फिर किसी खबर को सरकार के खिलाफ आवाज उठानी हो, तमाम खबरों पर बनी रहती है उत्तर प्रदेश की। ऐसे में जब लखनऊ को लेकर बात उठ रही थी कि शायद वो लखनऊ शिफ्ट करे ताकि वहां से वो राजनीति को धार दे पाए। अब पूरी तरह से पूर्ण विराम लग चुका है।
देखिए, ऐसा नहीं कहा जा सकता क्योंकि यूपी की राजनीति खास तौर पर प्रियंका गांधी एक्टिव है और प्रियंका गांधी को कांग्रेस भी चाहती है कि यूपी की तरफ फोकस करें, लेकिन फिलहाल का जो रेजिडेंस है वो गुड़गांव में बनाया गया, गुरुग्राम में बनाया गया है और चूंकि अभी यूपी को लेके उनकी शिफ्टिंग नहीं हो रही, लेकिन जिस तरह दो, 2022 का इलेक्शन है, आगे आने वाले दिनों में प्रियंका गांधी जरूर लखनऊ के लिए मूव करेंगे, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन फिलहाल यहाँ पे विराम दिया गया है क्योंकि कोरोना काल चल रहा है, संक्रमण चल रहा है और ऐसे बहुत ज़्यादा मिलना जुलना या बहुत ज़्यादा इस तरह की यात्राएं जो है वो नहीं हो सकती। तो ऐसे में फिलहाल जो है ये गुड़गांव का आवास लिया गया है और आने वाले दिनों में प्रियंका गांधी जो है वो लखनऊ शिफ्ट करेंगे, ये भी लगातार खबरें आ रही हैं। और दूसरी चीज़ कि लखनऊ से रह के ही यूपी की राजनीति संभव है। गुड़गांव या दिल्ली की अगर हम बात करें तो यहाँ रह के उस तरह की राजनीति नहीं की जा सकती है, ये कांग्रेस भी जानती है, प्रियंका गांधी भी जानती है। चूंकि मामला रिसेंटली है, इतनी, इतनी जल्दी लखनऊ में शिफ्टिंग नहीं हो सकती है, इसलिए 10 जनपद का ऑफिशियल एड्रेस दिया गया। यूपी के जो भी नेता, कार्यकर्ता या अन्य जगहों के लोग हैं वो 10 जनपद में आके प्रियंका गांधी से मिलेंगे, मिल सकते हैं और इसके लिए बाकायदा उन्हें टाइम दिया जाएगा, डेज दिए जाएंगे किन किन दिनों में प्रियंका गांधी वहां पे मिलेंगी। बाकी दिनों में जो जिस रेजिडेंस की मैं बात कर रहा हूं कि डीएलएफ का गुरु, गुरुग्राम का जो सेक्टर 42 में आवास है, वो अप, उन, अपने आवास पे लोगों से मुलाकात करेंगी। जी।
चलिए, नौ दिन का ही वक्त बचा है अमित, देखने वाली बात होगी कि कितनी जल्दी शिफ्टिंग हो जाती है। इकतीस जुलाई तक आखिरी वक्त है, एक अगस्त को बंगला खाली करना है। अब ऐसे में गुरुग्राम एक नया एड्रेस सामने आ रहा है जहां शिफ्टिंग होगी। बहुत बहुत शुक्रिया अमित तमाम जानकारी देने के लिए।